जिसमें आप कर्म करके अपने लक्ष्य को आसानी से हासिल कर सकते हैं। तो आइए तैयार हो जाइए और हिस्सा बन जाइए अब तक के सबसे बड़े कर्म युद्ध का और कर दीजिए नाम रोशन अपने घर परिवार माता पिता का।
SSC CHSL कर्मयोद्धा बैच शुरू हो चुका है, जिसके अंदर आपको मिलेंगी हमारे एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा 6 से 7 घंटे की live classes, topic wise PDF, test series और प्रैक्टिस सेशन।
अधिक जानकारी के लिए दिए हुए नंबर पर संपर्क करें और आज ही डाउनलोड करें Exampur ऑफिशियल ऐप। तो बन कर्मयोद्धा।
कर्म योद्धा एक ऐसा मिशन है जिसमें आप कर्म करके अपने लक्ष्य को आसानी से हासिल कर सकते हैं। तो आइए तैयार हो जाइए।
हेलो, गुड आफ्टरनून बच्चों, कैसे हो आप सब? Exampur के चैनल पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत। ठीक है, जो हमने क्वेश्चंस जो आपको करा रहे हैं वही श्रृंखला हमारी अभी आगे चल भी रही है। ठीक है, तो आइए हम और आप मिलकर के क्वेश्चंस सोल्व करते हैं। ठीक है बच्चों, पहला क्वेश्चन ये है, निम्न में से किस समूह के जानवरों में दांत नहीं होते, दांत नहीं पाए जाते? ठीक है, अब इसमें देखें हम कॉम्बिनेशन दे रखे हैं, मोर, शुतुरमुर्ग, कछुआ, ठीक है, उल्लू, लोरिस, कोआ, एलिगेटर, टर्टल, कछुआ, टर्टल, कीवी, गाय। अब आप जानते हो गाय के होते हैं तो नहीं हो सकता ये वाला तो, ठीक है। इधर एलिगेटर के होते हैं, अच्छे खासे बड़े होते हैं, लोरिस के होते हैं, ठीक है, ये वाला ऑप्शन ठीक है। कछुआ के दांत नहीं होते, ना मोर में होते, ना शुतुरमुर्ग होते, क्योंकि बर्ड्स के दांत नहीं होते। तो हमारा ये ऑप्शन हो गया, फर्स्ट का ए ऑप्शन हमारा सही हो गया। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। मानव हृदय में कितने वेस्म पाए जाते हैं, कितने खंड पाए जाते हैं, ह्यूमन हार्ट के अंदर कितने चैम्बर होते हैं? ये क्वेश्चन का तो आप में से बहुत बच्चे जवाब दे देंगे। ठीक है, नमस्ते बच्चों, गुड आफ्टरनून सभी को, अर्चना और कंचन, ठीक है बच्चों, अर्चना कुमारी ने भी सही जवाब दिया है, वेरी गुड। जवाब जरूर दो, चाहे गलत हो जाए उसकी चिंता मत करो। ठीक है, नमस्ते सोनम। ठीक है बच्चों, तो मानव हृदय में 4 चैम्बर पाए जाते हैं, 4 चैम्बर हो गया सही हमारा। 3 चैम्बर पाए जाते हैं, जैसे एग्जाम्पल के लिए फ्रॉग में, 2 चैम्बर मछली में, और 1 वाला कोई नहीं होता, ये भी याद रखेंगे हम। 4 हमारे अंदर मैमल्स में और बर्ड्स में 4 चैम्बर पाए जाते हैं, और रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस में 3 चैम्बर और मछलियों में 2 चैम्बर होते हैं। ठीक है बच्चों, तो 3 फ्रॉग जो होता है एम्फीबियन होता है, आगे भी क्वेश्चन मिलेंगे इस तरीके के। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम। किस कशेरुकी में ऑक्सीजनित और विऑक्सीजनित रुधिर मिल जाते हैं? देखो ये 4 एनिमल्स दे रखे हैं। आमतौर से होता क्या है, जैसा हम जानते हैं ना, हार्ट का काम ब्लड को पंप करना होता है। हार्ट बॉडी को ऑक्सीजन वाला ब्लड देता है और CO2 वाला जो होता है लंग्स में भेजकर CO2 को बाहर निकाल देता है। तो अब इसमें ऑक्सीजन और CO2 वाला ब्लड आपस में मिक्स नहीं होना चाहिए, हमारे मिक्स नहीं होता। लेकिन ये पूछा है इनमें से किस किस के अंदर ब्लड मिक्स हो जाता है, इन विच वर्टिब्रेट। तो जिसमें मिक्स होता है वो ये है, इनमें भी नहीं होता मिक्स। मछलियों में हमेशा CO2 वाला रक्त बहता है, ध्यान रखना हार्ट में, और इनमें एम्फीबियंस में मिक्स्ड होता है O2 CO2 वाला। और यही एम्फीबियंस के साथ इसी में आ जाते हैं सरीसर्प। और बर्ड्स और मैमल्स में, ठीक है, नो मिक्सिंग, ब्लड कभी मिक्स नहीं होता। ऑक्सीजन और CO2 का ब्लड हमेशा अलग रहता है। तो ध्यान रखेंगे हम इसको। अच्छे क्वेश्चन से हमारे कई क्वेश्चन इसमें कवर हो गए। क्वेश्चन, यही क्वेश्चन को हम कई तरीके से बना सकते हैं, अब आप समझ गए होंगे। इतनी हमारी सबके अंदर क्षमता आ जानी चाहिए कि हम एक एक क्वेश्चन से कई तरीके से एंगल से सोचना शुरू कर दें। यही एनालिसिस होती है पेपर की ठीक से, इसी से हमारे ज्ञान का पता चलता है, रटने वाला टाइम गया। ठीक है, तो ध्यान रखना, तो इस तरीके से भी सोच कर क्वेश्चन करने हैं आपको। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट पे चलते हैं।
मानव त्वचा का रंग बनता है, human skin colour is formed. Human का स्किन कलर हीमोग्लोबिन से, इंसुलिन से, एड्रीनेलिन से। अब ये तो क्वेश्चन इतना पॉपुलर है, सबको याद आ गया होगा, मेलेनिन। मेलेनिन से हमारी स्किन का कलर बनता है। एक और बात ध्यान रखना, मेलेनिन प्लस सनलाइट से मोर मेलेनिन बनता है, स्किन ब्लैक होने लगती है, स्किन डार्क हो जाती है। आप ये जानते होंगे, जो लोग धूप में ज्यादा काम करते हैं उनकी स्किन का कलर डार्क होता चला जाता है। ठीक है बच्चों, समझ गए? सही सभी को पता होगा। इसीलिए मेलेनिन को छुपाने के लिए, मेलेनिन पर सनलाइट का इफेक्ट ना पड़े, हम सन स्क्रीन लोशन लगाते हैं, हम अम्ब्रेला यूज करते हैं, हम धूप में कम से कम जाते हैं, चेहरे को कवर करके रखते हैं। गांव में भी खेती में किसान होते हैं, वो भी अपने चेहरे को इन सबको कपड़े से बांध लेते हैं जिससे स्किन खराब ना हो। वो तो ये कहते हैं लू से बचा रहे हैं, लेकिन लू के साथ साथ वो बचा अपनी स्किन के मेलेनिन को बचा रहे हैं। जो लोग कम कपड़ों में धूप में काम करते हैं उनका स्किन का कलर डार्क हो जाता है। क्यों हो जाता है ये अब आप समझ गए होंगे बच्चों। ठीक है, तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्न में से कौन सी मछली है? मछली कौन सी है इसमें से? इसमें से मछली डॉग फिश है, बाकी कोई मछली नहीं है। फॉल्स फिश है ये दोनों, फॉल्स फिश, ये भी फॉल्स फिश है। हम लगा देते हैं कि वो हमें ऐसी लगती है, लेकिन मछली नहीं है। हमारे जीव विज्ञान में इनको मछली नहीं माना जाता। डॉग फिश को स्कोलिडॉन, शार्क जो होती है, शार्क मछली, मछली है शार्क। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Scientific study of birds, birds के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? बर्ड्स के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहते हैं, पक्षी विज्ञान, पक्षियों के वैज्ञानिक, the ornithologist बोलेंगे हम उसको, वैज्ञानिक को बोल देंगे हम ऑर्निथोलॉजिस्ट।
किसकी स्टडी करते हैं? ऑर्निथोलॉजी की, यानी बर्ड्स की स्टडी करते हैं, बर्ड्स की स्टडी। अच्छा क्वेश्चन है, नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following is all non toxic, बिल्कुल जिसमें जहर ना हो, जो जहर ना बनाता हो वो अजगर होता है। अजगर में नो पॉइजन, इसीलिए अजगर को लोग हाथ से पकड़ लेते हैं, लेकिन ऐसा छोटे वाले को पकड़े, बड़े को पकड़ेंगे कहीं निगल ना जाए, क्योंकि अजगर जो बड़े बड़े अजगर होते हैं जिनका वजन ही 300 300 400-400 किलो होता है, 12 से 15 फीट तक के होते हैं, वो आदमी को भी निगल सकते हैं। ठीक है, छोटे अजगर उतना नहीं कर पाते, लेकिन वैसे हमला नहीं करते हैं अपने खाने की चीजों को, जो उनके छोटे एनिमल जिन्हें खाते हैं उन्हीं को, लेकिन फिर भी हमें बड़े को पकड़ने से पहले सोच लेना चाहिए कहीं हमला ना कर दे। ठीक है, तो अजगर में कोई पॉइजन नहीं होता, लेकिन निगल जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट चलते हैं। Which animal produces the largest cub, इनमें से चारों में से किसका बच्चा सबसे बड़ा होता है? किसका बच्चा सबसे बड़ा होता है? ये जवाब दे ही देंगे, ये है ब्लू व्हेल। ब्लू व्हेल के बच्चे का साइज सबसे बड़ा होता है, उसके बाद हाथी आएगा, ठीक है, फिर कैमल और गेंडा लगभग साथ साथ ही रहेंगे, इसका अच्छा खासा बड़ा होता है ब्लू व्हेल का बच्चा। ठीक है बच्चों, जवाब दे रहे होंगे आप सभी। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं अब हम। इनमें से which of the following is not a real fish, जो वास्तविक मछली नहीं है, हो गया, is false fish, मछली नहीं है। शार्क है, ईल है, सी हॉर्स है, ठीक है, ये मछली है, ये नहीं है। ठीक है, तो नेक्स्ट पर सबसे बड़ा उड़ने में असमर्थ पक्षी जो तेज गति से दौड़ सकता है वह है। इसका जवाब भी आप सब दे दोगे। फास्टेस्ट बर्ड बतानी है और फ्लाइटलेस बर्ड।
ऑस्ट्रिच सबसे बड़ी और फ्लाइटलेस, जो उड़ नहीं पाती, fast at running, flightless bird, तो ऑस्ट्रिच हो गई। ठीक है बच्चों, जवाब दे दिया होगा सभी बच्चों ने। ठीक है, अब उसका स्टार फिश का जवाब आप सब बच्चों ने दिया है, वेरी गुड। कृष्णा ने और मोहिनी ने, वेरी गुड। सौरभ ने इसका जवाब दे दिया, ऑस्ट्रिच। जिज्ञासा का भी जवाब आ गया, वैभव का भी आ गया, वेरी गुड। बहुत बच्चों के जवाब आ गए, वेरी गुड बच्चों। ठीक है, तो नेक्स्ट पे चलते हैं अब हम। अंतरिक्ष की यात्रा करने वाला पहला जानवर कौन सा था, ये भी आप सब बता दोगे, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। वो था एक डॉग, लाइका नाम का, लाइका फीमेल डॉग, मादा था। इसको अंतरिक्ष में भेजा गया था सबसे पहले, ये देखने के लिए ये जिंदा आएगा या मरा हुआ। ह्यूमन पर रिस्क लेना संभव नहीं था, इसको भेजा गया, लेकिन आने के कुछ दिन बाद इसकी डेथ हो गई थी। अब क्यों डेथ हुई, अब ये तो यदि बोल सकती तो बताती कि मुझे ये दिक्कतें वहां पर आई, इसलिए नहीं पता लगा, लेकिन ये था भाई जिंदा आया जा सकता है। यहीं से एक आशा की किरण बन गई थी कि अंतरिक्ष में जाने पर हम जिंदा रह सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। लाइका याद रखेंगे। जिन पदार्थों को संवेदनाहारी के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, संवेदनाहारी वो होते हैं बेहोश करने वाले, बेहोश करने वाले, सेंसलेस करने वाले, सेंसलेस करने वाले, क्लोरोफॉर्म और नाइट्रो ऑक्साइड। इनसे यदि हम किसी व्यक्ति के अंदर ये सुंघाएं या प्रवेश कराएं तो वो बेहोश हो जाता है। इसीलिए दुर्घटनाएं कई बार समाज में की जाती हैं, क्लोरोफॉर्म को सुंघाकर बेहोश कर लेना, उसके कपड़े या कुछ भी लूट लेना, उस तरीके से ऐसी रेलवे स्टेशन वगैरह पे ऐसी घटनाएं कई बार सुनने को मिलती हैं। तो ठीक है, तो दोनों 1 और 2 वाला ऑप्शन हमारा ए, ये ठीक हो गया। नेक्स्ट में चलते हैं अब हम।
ये यहां पर आपस में कुछ ब्रांचेस दे रखी हैं। कार्डियोलॉजिस्ट ये मेडिकल ब्रांच है, ये इधर ये कार्डियोलॉजिस्ट, नेफ्रोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट, ऑक्यूलिस्ट, नेत्र, मूत्र, हार्ट, किडनी। अब इनकी मैचिंग करनी है। कार्डियोलॉजिस्ट होता है हार्ट का डॉक्टर, नेफ्रोलॉजिस्ट होता है किडनी का डॉक्टर, यूरोलॉजिस्ट होता है यूरिन से संबंधी, और ऑकुलिस्ट होता है नेत्र से संबंधी। ठीक है, तो अब हम पहले में कौन सा था ऑप्शन देख लेंगे। 3, बी का, ए का 3 था और बी का 4, सी का 2, डी का 1। 3 4 2 1, 3 4 2 1 सही हो गया हमारा 3 4 2 1। आप बहुत बच्चों ने जवाब दे दिया होगा, इसका भी बिल्कुल दे दिया। ठीक है, रेखा सारस्वत ने जवाब सबसे पहले दिया, वेरी गुड, welcome बेटा। और ये जिज्ञासा ने भी दे दिया। ठीक है, वेरी गुड, बच्चे सभी दे देंगे जवाब। बहुत आसान क्वेश्चन है, पर याद हमें रखना ही है, कहीं त्रुटि ना हो। निम्न में से कौन सा जोड़ा सही रूप से मेल खाता है? आपस में जो मेल खाने वाला। कार्डियोलॉजी का रेस्पिरेशन से कोई संबंध है? नो। गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी का यूरिन, गैस्ट्रो होता है जो डाइजेशन और लिवर के, यकृत वाले, यकृत और पाचन कोई संबंध है? नो। यूरोलॉजी का डाइजेशन से? नो। न्यूरोलॉजी का इससे संबंध? यस। हो गया हमारा सही मेल खाने वाला। न्यूरोलॉजी के डॉक्टर जो होते हैं वो नर्वस सिस्टम, तंत्र का रोग विशेषज्ञ होते हैं, या मस्तिष्क रोग विशेषज्ञ कहते हैं। हमारा मस्तिष्क तंत्र से मिल करके बना होता है। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट पे चलते हैं अब हम। Frogs are cold blooded animals, सही है या गलत? फ्रॉग कैसे एनिमल हैं? कोल्ड ब्लडेड, ठंडे खून वाले। तो क्या मतलब होता है ये बता देते हैं। कोल्ड ब्लडेड किन्हें कहते हैं? जिनके शरीर का ताप मौसम के अनुसार अनुसार घटता बढ़ता है, अनुसार घटता बढ़ता है। इसका मतलब यह कोल्ड ब्लडेड का body temperature is not fixed, not fixed. और ये इस कैटेगरी में कौन आते हैं बता दें पहले तो आपको, जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं ओवरऑल बताए दे रहे हैं, इसके अंदर आने वाले सभी एम्फीबियंस हैं, रेप्टाइल्स हैं और फिश हैं। और जो वार्म ब्लडेड होते हैं, गर्म खून वाले, इनके एग्जाम्पल हैं मैमल्स एंड बर्ड्स। मैमल्स और बर्ड्स, मैमल्स और बर्ड्स का टेम्परेचर, हमारा, हम मैमल हैं और सभी बर्ड्स का टेम्परेचर फिक्स रहता है, चाहे गर्मी हो चाहे ठंड हो, चाहे माइनस में 40 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, बॉडी का टेम्परेचर नहीं बदलेगा। वो है स्तनधारी और पक्षी, स्तनधारी और पक्षी, बर्ड्स, ठीक है। और इसमें हमने सब बता दिए, एम्फीबियंस का मतलब सभी जो वो होते हैं उभयचर, मेढक उभयचर है, रेप्टाइल्स हैं सरीसर्प, ध्यान रखेंगे इन सब का कोल्ड ब्लडेड और वार्म ब्लडेड में, ठीक है बच्चों। तो जवाब दिया होगा बहुत सारे बच्चों ने, ठीक है, ट्रू हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है परजीवियों के भीतर परजीवियों की उपस्थिति को एक घटना के रूप में जाना जाता है, उसे क्या कहते हैं? देखो परजीवी वो होते हैं जो किसी दूसरे जीव पर या जीव में रहते हैं और वहां रहते हैं, खाते हैं और जनन करते हैं। तीनों चीजें होनी चाहिए। पैरासाइट के लिए जो कंडीशन है, ध्यान रहे मैं कंडीशन लिख रहा हूं पैरासाइट की, Parasite depends on host for Food, shelter and breeding. Food, shelter and breeding, भोजन, आवास और जनन, इन तीनों के लिए यदि कोई जीव दूसरे पर निर्भर करे वही परजीवी है। केवल ये नहीं कि उसके बेड के बैठ करके खा करके आ गया है, ठीक है। जैसे मच्छर हमारा खून चूसता है लेकिन रहता नहीं है, ना अंडे देता, मच्छर पैरासाइट नहीं है। लेकिन मच्छर की लार के अंदर रहने वाला प्लाज्मोडियम जो मलेरिया कॉज करता है पैरासाइट है। जू पैरासाइट है, जू पैरासाइट है लाइस। आप इसको ऐसे देखो, इसमें एंडो अंदर रहने वाले होते हैं और एक्टो बाहर रहने वाले होते हैं, ठीक है। तो ये, और इसमें ये वाला जो होता है पैरा, ये है आपका आंसर। पैरासाइट के अंदर भी पैरासाइट मिलना, किसी पैरासाइट के अंदर पैरासाइट का मिलना एंडोपैरासिटिज्म कहलाता है। कमेंसलिज्म होता है जब एक को कोई फायदा हो रहा है दूसरे को कोई नुकसान नहीं है, उसे कमेंसलिज्म कहते हैं, उसका पैरासाइट से कोई संबंध नहीं है। ठीक है बच्चों, पहले तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ठीक है, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और अपना एक्सपीरियंस भी जरूर लिखते रहें कि क्लास कैसी लगी और क्या क्या इसके अंदर और इम्प्रूवमेंट हो सकता है, क्या क्या चीज और जरूरत पड़ सकती है, हम लोग क्या आपकी मदद कर सकते हैं, अपने ऐसे अनुभव जरूर लिखें, ठीक है। तो और रेगुलर क्लास, कभी भी क्लास होती है हमारी, जो भी टाइमिंग से हमारे सभी टीचर्स के क्लास को मिस ना करें, क्योंकि आपने जो क्लास करी, आपने हमने 20 क्वेश्चन कराए, 20 में से आपको 15 आते थे, कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है, 5 नहीं आते थे वो तो सीखे हमने। तो यही सीखने की प्रैक्टिस हम सबको सिलेक्शन की ओर ले जाती है, इसलिए क्लास कभी भी मिस ना करें, ठीक है बच्चों। तो ध्यान देते रहेंगे इस पर। अब हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Endoscope is used by a physician to view the internal parts of a body organ based on the principle of. Endoscope होता है जो शरीर के अंगों की जांच करता है, मुंह से पाइप डाला जाता है और हमारी जो स्टमक है उसको जांच की जाती है। लंग्स की जांच करने वाले को ब्रोंकोस्कोप कहते हैं।
एनस की जगह से जांच करने वालों को कोलोनोस्कोप कहते हैं। ये लंग्स की जांच का हो गया, ये एनस के थ्रू लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत को देखने के लिए। ज्यादातर ये जो इस तरह की प्रोसेस है, कैंसर संबंधी, अंदर कोई गांठ तो नहीं बन गई, उनकी जांच करने के लिए, कहीं कोई फोड़ा फुंसी, कोई इस तरह का कोई इंफेक्शन तो नहीं है, उन सबको देखने के लिए यूज किया जाता है। तो अब ये तीनों ही किसके ऊपर निर्भर करेंगे, चाहे ब्रोंकोस्कोप हो, चाहे कोलोनोस्कोप हो, चाहे ये एंडोस्कोप हो, ये करते हैं TIR के ऊपर डिपेंड। पूर्ण आंतरिक परावर्तन या कुल आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के आधार पर ये, क्योंकि इनके अंदर ऑप्टिकल फाइबर यूज होते हैं, ऑप्टिकल फाइबर्स, ये इतने महीन फाइबर होते हैं, इन्हीं से तो आजकल हमारे इंटरनेट के कनेक्शन चलते हैं। हमारे घरों में जहां जहां भी हमने इंटरनेट का कनेक्शन यदि किसी ने लिया हुआ है तो अच्छे कनेक्शन वही होते हैं जो ऑप्टिकल फाइबर्स होते हैं। बहुत फास्टेस्ट स्पीड इन्हीं में मिलती है, इसीलिए इंटरनेट का पूरी दुनिया में इतना बड़े स्तर पर जितना अच्छा फाइबर होगा उसकी उतनी इंटेंसिटी हो जाती है TIR के कारण। बाकी भेजने के ऊपर है, सिग्नल कैसे भेजे जा रहे हैं वो कंपनी डिसाइड करेगी, बाकी फाइबर की क्वालिटी ध्यान रखेंगे। बहुत अच्छे क्वेश्चन हमारे, कई क्वेश्चन इससे संबंध में आ गए। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट पे चलते हैं अब हम। निम्न में से किस जानवर के दिल में 3 चैम्बर होते हैं? किसके अंदर 3 चैम्बर? ये तो अभी बताया भी था हमने, किसके अंदर 3 चैम्बर? 3 चैम्बर वाले बताए थे हमने, एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस और रेप्टाइल। मगरमच्छ एक्सेप्शन है, इसके अंदर 4 होते हैं, बंदर में 4 होते हैं, मछली में 2 होते हैं और मेढक में 3 होते हैं। और पूछा है 3 चैम्बर, तो मेढक हमारा सही जवाब हो गया। ध्यान रहे, मगरमच्छ सरीसर्प है, सभी सर्प मैं लिख देता हूं, रेप्टाइल है, में 3 खंड पाए जाते हैं या चैम्बर 3 होते हैं, लेकिन क्रोकोडाइल में एक्सेप्शनली 4 चैम्बर होते हैं। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम।
मैचिंग करनी है इनकी हमें। Myoglobin, snake poison, carcinoma, haemoglobin, ठीक है। रेडियोथेरेपी, ऑक्सीजन परिवहन, ट्रैंक्विलाइजर, स्नायु कोशिका। ऐसा है देखो, मायोग्लोबिन पाया जाता है मसल्स में। सांप का जहर ट्रैंक्विलाइजर होता है, पेन किलर है और ये डिप्रेशन कंट्रोलर है। दवा के रूप में बात कर रहे हैं हम। वैसे तो सांप का जहर मिसयूज भी होता है, लोग नशे के लिए भी यूज कर रहे हैं। यहां केवल दवा की बात है। ट्रैंक्विलाइजर ऐसी दवाएं होती हैं जो डिप्रेशन से बाहर निकालती हैं, दर्द निवारक दवाओं में यूज करा जाता है। कार्सिनोमा कैंसर होता है, रेडियोथेरेपी से इलाज किया जाता है, ठीक है, ये आ गया। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का परिवहन करता है, तो हम इसमें देख लेंगे इसका 4, स्नेक पॉइजन का 3, कार्सिनोमा का 1 और हीमोग्लोबिन का 2। 4 3 1 2, 4 3 1 2, सी ऑप्शन हमारा 4 3 1 2, ये जवाब आ गया। ठीक है बच्चों, तो आज हमारे क्वेश्चन इतने ही रहने वाले हैं आपके साथ। हमारी इस क्लास को शेयर लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना ऑफलाइन भी जो भी आपका मत लगता है क्लास कैसी लगी जरूर कमेंट में लिखें। ठीक है बच्चों, thank you very much, जय हिंद, जय Exampur. ठीक है बच्चों, गुड बाय।
और हिस्सा बन जाइए अब तक के सबसे बड़े कर्म युद्ध का और कर दीजिए नाम रोशन अपने घर परिवार माता पिता का।
SSC CHSL कर्मयोद्धा batch शुरू हो चुका है, जिसके अंदर आपको मिलेंगी हमारे एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा 6 से 7 घंटे की live classes, topic wise PDF, test series और प्रैक्टिस सेशन।
अधिक जानकारी के लिए दिए हुए नंबर पर संपर्क करें और आज ही डाउनलोड करें Exampur ऑफिशियल ऐप। तो बन कर्मयोद्धा।
के लिए Exampur लेकर आया है UPSI 2020-21 exam के लिए 14 बुक्स का कॉम्बो सेट, जिसमें आपको मिलेंगी सामान्य हिंदी, गणित, भारतीय इतिहास, मूल विधि, UP GK, static GK, reasoning, रसायन विज्ञान, पॉलिटी, अर्थशास्त्र, जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, ज्योग्राफी और UPSI का प्रैक्टिस सेट। ये सभी बुक्स आपको मिलेंगी मात्र 1499 में। तो आज ही डाउनलोड करें Exampur ऑफिशियल ऐप और अपनी तैयारी को और भी बेहतर बनाने के लिए जल्द से जल्द ऑर्डर करें। अधिक जानकारी के लिए हमारे हेल्पलाइन नंबर 9873111552 पर कॉल या व्हाट्सएप करें 8448116245 पर।
धन्यवाद। साथियों, आप सभी के लिए Exampur लेकर आया है UPSI 2020-21 exam के लिए 14 बुक्स का कॉम्बो।